हेलो गुट मॉर्णिंग वेलकम टू दे कोचिंग अभिसे कोचिंग सर्विसेज दुन्या की सबसे बहतरी मैथमेटिक्स क्लास में आपका स्वागत है जो की है जीरो लेवल एस्ट्रेंट के लिए अगर आपको मैथमेटिक्स में कुछ भी नहीं आता है तो आप हमारे परसेंटे चेप्टर का एपिसोड नमबर दो एपिसोड नमबर वन में हम आपको बता थे एक से लेके 21 नमबर कोचिंग तक और अभी आगे होगा 22 से लेकर के पता नहीं कहां तक 30 मिनट में जहां तक जाए हम बना लेंगे 30 मिनट का होगा एक वीडियो एक एपिसोड तो यह दूसरे एपिसोड में आप सभी का स्वागत है और देखिए परसेंटेज को किस रूप में हम लोग बिल्कुल बनाते हैं और बात करे धांसू सर के आवाज में मतलब उनके भासा में तो कैसे हम लोग को उड़ाते हैं तो बिल्कुल कोई भी कही ने जाना बिल्कुल पहुंचाना यही तीने स्टेप हम जितने सारे चैप्टर आपको पढ़ाएंगे सब में हम इस्तेमाल करने वाले हैं इसलिए बिल्कुल अगर आपको हजारों ट्रिक से आप परशान हो गए हैं तो बिल्कुल कहीं मत जाए इस वीडियो को पूरा देखिए आपको सब कुस आ जाएगी समझ में बहुत आई लोग का सवाल होता है ना कि आप सर असान कोशन बता रहे हैं भाड़ी कोशन किदर है तो भाड़ी कोशन जो आने वाले एपिसोड में आपको बिल्कुल बताएं क्योंकि जीरो लेबल स्वेंट को बिल्कुल सुरू से लेकर करके चलना बताना कम कर देंगे तो बीटो है जल्द इल चलेगी और कोई भी कोशन कोई भी ऐस्परेंड है इसली बना सकता है ओके तो कोशन हम आते यहाँ पर कोशन हां 22 पर है आपको हमेशा क्या करना है कोशन के भासा को समझते हैं कुछ अपने अंदाज में आओ वेह क्या करता हूए संख्या 35 संख्या 65 का कितना परतीशत diff आपको कोस्टिन में किया करना कुछ नहीं करना बस कितना जगा पर एक्स डाल देजे संक्या 35 जो है ना संक्या 35 जो है वो जो है वो संक्या 75 का एक्स परतीजत है यह एक्वेशन क्रेट हो गया अब इसको एंसर में कनवर्ट करिए 5 से 5 से कटें तो पंद्रों बट्टा 20 अब फिसको आपर से कटा सकते 5 से कटाएंगे तो फिर कटेगा हमको डायक लिए 25 से सकते थे पाचीस्ति अप्रैल तर अब फिस्चोगा एक्स यहां पेचारा जाएगा यहां पिया चाएगा 3 अब एक्स बड़ावर क्या हुआ रिदर गुणा में ति आगर बट्टा मोगा तो एक्स बड़ावर क्या हुआ अब रच्टा में 3 एंसर देखे किसमें दिए है अच्छ यहां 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 चार जूट गया था चार इसमें गुना हो जागा थीक है 35 को चार से गुना करें तो 30 चोगा 125 को 20 यहांनी 140 बट्टा आपका यह होगा एंसर ठीक है कि आगे का कुश्चन देखते हैं कुश्चन नमर 18 देखें क्या रहता है कि कुश्चन अठारा गराम साथ दसमनों दो किलो का कितना पड़ती साता है बहुत ही इंपोर्टेंड कोश्चन है अब हम आते फिजिक्स में फिजिक्स का कमरएं आते हैं आपको फिजिक्स के दूनिया में क्या आपको पढ़ना था कोई भी कुश्चन भाड़ेया यहां पर जाहे तो यहां होना चीए अगर यहां पर कीडो घ१र होना चाहिए ठीक यहां पे किलोग्रम होना चीह था लकिन यहां पर नहीं है तो हम से कनवर्ट करना पड़ेगा आप एक बात अच्छी से ध्यान रखिए कि आपको हमेशा जो कनवर्ट करना है वो बड़ी रासी को छोटी रासी में कनवर्ट करना बड़ी रासी को छोटी रासी में कनवर्ट करना अब बते एक किलोग्राम ज्यादा है कि एक गराम ज्यादा है एक कीलो गराम, ठीक है, एक हजार गराम जो है न, वो एक कीलो गराम के बड़ाबर होता है, यहाँ पर क्या कता कोशन में, 18 गराम, 7.2 कीलो का कितना परसेंट है, हम इस कीलो का गराम में कनवर्ट कर लेते हैं, यानि देखिए, यहाँ पर 18 जो है न, वो 7.2 कीलो का कितना परस के फोर कितना लिख सकते हैं एक्स फोर में भी एंसर लिख सकते हैं लगी के फोर कितना लिकिने तो सुनने में थोड़ा अच्छा लएगा आपको इसली बन भी जाएगा देखे अठारा गराम जो है न वह 7.2 किलो का अब यह किलो रहा नहीं हजार से गुना कर दिए वह गया गराम तो साथ दसनों 2 यानि की 7200 गराम का कितना परशंट के फोर कितना परशंट जो पूश्रा वहीची यहां पर लिख लिए तो के फोर कितना परशंट है यहां पर देखिए इस से इसको कटा दीजिए अब देखिए इस पॉइंट को हटा करके अब बट्टा में 10 डाल दीजिए अब 10 से 10 को कटा दीजिए अठारा एकम अठारा अठारा चोका बहततर एक बट्टा चार यानि के बड़ाबर एक बट्टा चार हो गया अब एंसर आपको दिया किसमें पॉइंट में या फिर सिंपल है तो इसको क्या करते हैं 0.04 पिछला वाला कोशन आप याद पिछला वाला कोशन में एक बट्टा चार का बहलों 0.04 निकालेते इसलिए इसको याद ही कर लिजिए ठीक है आपको सब जगा पे काम करेगा जितने सारी चैप्टर बनाएंगे सब चैप्टर में यह काम करेगा चले ठीक है यहाँ पर हम लोग फिजिक्स का भी एक चैप् चैप्टूलेशन में चलिए आगे कोशन क्या था दो क्विंटल है कि कौन सा कलर उठाएं चल्दी सबार कि पीला उठा लेते हैं कि बुलू यहां ओके दो कुंटल दो दोसना पांच किलोग्राम का कितना परसेंट अब देखें यहां पर यहां पर क्या की कुंटल है और यहां पर देखेंगे दो कुंटल है आप दोसना पांच किलोग्राम है तो किलोग्राम है कुंटल ज्यादा कोन है ज्यादा है किलो ग्राम में आ याद रख लिए फिजिक्स का कि 1 कुंटल में वहता है एक 41 एक कुटन कुण स package की लोगराम एसंद दवन 2905 किलोगराम पर तो दो कुंटल मतलब 200 किलो 200 किलो यानि 200 जो है वो 2.5 का कितना परतीसत है ये बन गया ठीक है अब इस पॉइंट को हटा देजिए बट्टा में दल देजिए 10 अब 25 का 100 तो के बड़ाबर क्या हो के बड़ाबर 200 गुना 10 गुना 4 चार दुना 8 यानि 8000 परतीसत क्या हो गया आठ हजार परतीसत है कौन सही है तो आपका एंसर क्या वह एंसर किसका है सी है ठीक है आगे देखते हैं कि इसको के शाटेगा यह तो गरबर हो गया यह भटने रहा है एक मिनट कुछ सलूसन निकालते हैं कि रिवर्स कर देते इसको अब हट जाएगा अब उसका यूज नहीं करें हो गया है कि अगया है हां कुछ रबना बता दिये यह बन गया है चले कुछ अब आपको हम बिल्कुल ना समझाते हुए चल जाते हैं अब आपको ज्यादा कुछ पढ़ाने की जवत नहीं है आप लोग खुद समझदार हो गए यहां पर देखिए मुझावानी बनाईए एक मिनट बारा सकेंड एक घंडे का कितना प्रेशन्ट है अब देखिए यहां पर थोड़ा सुविधा आपने देखे एक मिनट बारा सगेंड तो घंटा मिनट के बीच में बता दें समय साथ सकेंड का हो मिनट बारस सव estrogen圍 एक घंटे का कितना परशन्ट पैसा लिखें आप लोग आपडूंग जो है एंसर में क्या लिखेंख दो दो जो है इंस्वितिस की सुकह का कितना अपरशेंट 72 होगा 3600 का 1% बढ़ाव 72 इस पे आप लोग बना दिजी इस कोशन को ठीक है अब आगे के देखिए एक दिन का कितना परतिसाथ 4 घंटे 30 मिनट होता है अब देखिए एक दिन में कितना घंटा होता है 12 घंटा नहीं होता है दिन का मतलब यह नहीं कि जब सुर्ज निकला हुआ तो उ नहीं कि पूरा का पूरा 24 घंट है एक दिन में होता है 24 घंटा अब देखिए 24 घंटे का कितना परजंट 9 घंट ses 13 मिनट नहीं सारी चार बोल सकते हैं सारी चार मतला 9 बटा 2 भी बोल सकते हैं 4.5 बोलिए या फिर 9 बटा 2 बोलिए बात ब्राबर है तो यहां पे 9 बटा 2 लिखते हैं 9 बटा 2 होगा है यह आपका equation कर दिये इसको आप लोग calculate कर लिजेए 24 का के फूर कितना प्रसंट इतना इसमें के का वैल सकते हैं ठीक है तीन बटा 4 का कितना प्रसंट साथ बटा आठ होता है अब देखे बहुत सारे स्ट्रेंट यहां पर बटा में देख बटा देख करके घबरा जाएं घबराने की कोई जवरत नहीं है हम यहां पर जो चीज़ आपको सिखाए है वही चीज़ आपको हम दूब आपका टीन बटा 4 का कितना परसंट तो चलिए के बटा हंडेड लिग देते हैं कितना परसंट बढ़ाबर कि सात बटा आठ अपने से भी हो जाएगा इस रेंट कर सकते हैं तीन एकम तीन चार एकम चार और चार दोना आठ दूसे फिर कटेगा दूसे पचास बनें अब न में तीन अब इसको घड़िए एंसर हमको है पुर्णांग में तो 350 है ना तीने कम तीन तीने कम तीने कम तीन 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 चाहता रख दू बट्टा 116 पुर्णांग दू बट्टा तीन आपका ओप्शन दी आगया ठीक है इस रूमनिया आगे कोशन देखते हैं कोशन कौन सा है कोशन आपका चार बट्टा साथ किसका 24 परशेंट है कोशन क्या करता है चार बट्टा साथ जो है ना वो किसका 24 परशेंट है चारबटा साथ किसका 24 परसेंट है तो ऐसा बोलिए चारबटा साथ जो है न वो X का 24 परसेंट है तो चारबटा साथ बराबर X का 24 परसेंट बन जाएगा न बना लिजे चलिए आगे देखते हम लोग यदि X Y का 90 परसेंट हो तो Y X का कितना परसेंट है यह परसेंटेज के द बेहत जरूरी है तो अब देखिए है चलिए यहां पर हम इसको ग्रिन सिंग हम लेते हैं चलिए देखें क्या कथा कोचन में यह दी एक्स इसको ध्यान से देखिए इसको बहुत इंपर्टनब्वेसन आध में यह दी एक्स य का 90 परेसेंट रहीं देखिए एक है एक्स एक है आपका वाई तो एक्स जो है ना वाई का नब्य परसेंट है अगर उंगली उठेगा तो किसके तरफ उठेगा एक्स जो है ना वाई का नब्य परसेंट है एक्स का सेटिंग वाई से चल रहा है तो एक्स जो है ना वाई का नब्य परसेंट है तो तीर का ज पहले है यहां पे एक्स बाद में है अब देखे एक्स का तुलना वाई से किया है पहला स्टेप में अद दूसरा स्टेप में क्या बोलता है वाई जो है वो एक्स का कितना परसेंट है यहां पे सीधा वक्त बदल दिया जैसे बात बदल दिया वही वाली बात हो गई बस एक् और ओला है yX का कितना पर संट है यहां पिर हमको मानना पड़ेगा अपने आप समाल थे 100 किसी का वै Cuban ChTu Tech ओ एक्सबोर्प एक्सट है तो सब्सक्राइक 演出 से जो है सिवाआ का वैई मामन लेक्स हो सहां थे 100 अगर माल GPA लेने तो एक्स का वैथ क्या होगा ऑल्गानब्वे अगले ही पल किकला है वह नव्य का कितना पर्षेंट यान कि कि इसको करके इसली एंसर निकाल सकते हैं कोई डाउट होगा तो आप कोश्चन नंबर को कमेंट में रिख दीजिए बन जाएगा बिल्कुल इस चीको समझे एक्स वाई का 90 परसेंट तो य एक्स का कितना परसेंट है तो हम माल लेते हैं एक्स वाई का 90 परसेंट इसलिए हम नबर का कितना परसेंट है एक्स जो है वो नबर का X परसेंट है समझ मा गई चली आगे मरते है आगे देखिए क्या गता है यदि एक्स वाई का 40 परसंट तो य एक्स का कितना परसंट है फिर वही बात एक्स वाई का 40 परसंट है यहां पर एक्स है यहां पर वाई है Kung सोंट कितना परसंट है यानि 40 का कितना परसंट है एक सो तो 40 और है चालिस को धाई से गुना करें तो कितना हो एकसो यानिकी धाईसो परसेंट है धाई गुना है धाईसो परसेंट है दोसो परचास परसेंट है मुझे वान निगा कोशन यदि एकस का दोस परसेंट बडाबर है य के बीस परसेंट के तो एकस अनुपात य बडाबर कितना होग इसको देखी बता रहे तो देखिए यह यहीं एक्स का 10% बड़ावर वाई के 20% के तो है तो एक्स का दोस परशेंट बड़ावर बड़ावर वाई का 20 पर 30 अब देखिए यहाँ पर क्या बोलाई x अनुपात y का value निकाली जब आपको अनुपात चेप्टा पढ़ाएंगे तो उसमें तो अनुपात clear होगा ही लेकिन अभी समझ लेजे आप कि अनुपात का मतलब क्या होता है अनुपात का मतलब होता है भाग देना जिसे x अनुपात y तो x में y से भाग दिजिए 4 अनुपात 2 तो 4 में 2 से भाग दिजिए 25 अनुपात 7 तो 25 में 7 से भाग दिजिए तो अनुपात का मतलब क्या हूँ भाग दीजिए भाग देने का मतलब क्या हूँ बट्टा में लिख दीजिए तो X बट्टा Y का वैलू आपको पूछ रहा है X अनुपात Y का मतलब क्या हूँ एक्स बट्टा Y तो हम यहाँ पे X बट्टा Y लिखते हैं यी इधर है तो य को बढ़ावर किस पर ले आते हैं तो एक्स बटावाइग कर हो गया अब 100 से 100 कटा दी जीरो से जीरो कट गया तो एक्स बटावाइग बढ़ावर दू अब देखे इस के संग्या बटा में कुछ कुछ नहीं तो एक तो ही यह नहैं तो x अनुपात Y का वेलु एक वैया क्या वहाब दो अनुपात अनुपात का मतल़ प्लला का बटटा हुआ घángता है अर्टर यह III का देखते हैं यदी एक आठ परोसेंट बढ़रा अधा हो जाती है तो इसका भी तो आधा हो जाएगा ना तो दस परसेंट आपका एंसर होता ही अधू गया ओग ऐसेन दो कि यदि準 को यदि एक 90 परसेंट वड़ावर बीका तीस पर सेंट तथा बिबेबर एक एकस परशचंट तो X का वेलू कितना है ठीक है तो एकस का वेलू कितना इसको बनना पड़ेगा एक नब्चंप बढव बढव बी का तीस परेंट लिखते हैं का नब्चंट एक गुना नव बटा दस जीरो से जरो मुझवानी एकाटा दे मानली कर दिये एक परहंग को ये टोश जो ऑद कि घुना होका बढ़ाबर बिर्टा 10 तीन यहां से दस से दस कट गया तीन न गुटना तीन यह नो ए मटेन पीड ता विए बट भी बड़ाबर एक बढ़संट तिन अम देखे एवर मेरावर होनवाइट ठृट ए जो कितना ने करी ऩर ना अगो घ्र न कटना mmane तो एक अब लूग इतना वाग तीन सा हो गया चलिए आगे देखते हैं फूशन में क्या करता है यदि यदि वाई का एक्स परसेंट एक सो हो तथा जैड का वाई परसेंट दूसर हो तो एक्स और जैड में क्या संबंद होगा तो इसको बनाते हैं यदि एक्स वाई का एक्स परसेंट एक सो हो तो ओ वाई का एक्स परसेंट एक सो हो तो यहां पर देखिए एक्स वाई बड़ाबर कि दोसजार कि जैड़ का वाई परसेंट दूसा हो तो चलिए यहां पर जैड़ वाई बढ़ाबर बीस जार निकल जगा आपका लिखेंगे तो इसमें इपपांद बढ़ाने में थोड़ा चागएगा कोई बात नहीं देखते यहां पर य का वैलू कितना होगा य का वैलू 10 08 एक्स यहां पर वाई का मेलू 27 बट्टा जयर दोनुं जगहां पर वैका वैलू आपकें बढ़ाबर हो जाएगा तो देखने क्या होगा तो क्या होगा तो यह बरावर तो 10,000 है आप बट्टा एक्स बरावर बीस हजार तो आप बट्टा जैर्ड चार्जिर कर जाएगा तो जैडब ब्रावर 2x जैडब आवर 2x तो z बढ़ावर क्या हो ज़ा है 2x z बढ़ावर 2x किदर option b option b जो है न z बढ़ावर 2x यहां तक है z बढ़ावर 2x यहां पर हम लोग क्या किये है दोनो जगा पर y का value निकाल करके आपस में इसको बढ़ावर कर दिया है ठीक है ओके आगे का question जो है वो देखे क्या करता है यदि A का 20% बढ़ावर B यदि A का 20% बढ़ावर B और B का 40% बढ़ावर C तो A पलस B का 60% कितना हुआ इसको ऐसे A, B, C का बहुन मान लिजे A का 20% बढ़ावर B A है, B है और C है A का 20% बढ़ावर B अब B का 40% बढ़ावर C A का 20% B तो B अपना डियर्ट के लिए A पर dependent है C अपना डियर्ट के लिए B पर dependent है A को मान लिए एक सो है तो A का 20% बढ़ावर B तो B हो जाएगा कितना 20% अब 20 का 40% C है 20 का 40% कितना 4 दूना 8 इसका वैलू जाएगा क्या पूछ रहा है A पर अपना बढ़ावर B का 60% कितना होगा A पर अपना बढ़ावर B का वैलू होगा 120 तो 120 का 60% का वैलू बताईए बारशक 72 होगा इसका इंसर है कहीं पर नहीं है तो ओप्सन डी है नौट ठीक है आगे देखते हैं क्या पर अपना अपना बढ़ावर है तो B का Z पर सेंट कितना होगा यह कोशन थोड़ा सा टाइम लेगा आपका अगर देखिए क्या पर अगत है अगर A का X पर सेंट बढ़ाव बी का Y पर सेंट का बढ़ाव है तो B का Z पर सेंट कितना होगा तो B का वैलू एक के फर्म निकालेंगे एक का एक का एक का और एक का एकश पर सेंट बढ़ावर बी का बी का वाई पर सेंट के बढ़ावर है तो तो बी का जैट पर सेंट कितना है बी का Z% जो है न हमको A के फॉर्म में चाहिए तो B के जगा पे B का Z% A के फॉर्म हमको चाहिए खिलाल 100 से 100 कट गया तो B बराबर क्या हुगा AX बट्ता Y AX बट्ता Y Q क्या गता है B का Z% कितना हुगा और और आप्सेन देख ठेए A के फॉर्म है तो बी का जैड़ परसेंट बी का जैड़ परसेंट बी के जगह पर हम लोग इसका बी का वैलू डाल देते हैं तो बी का वैलू कितना है एक्स बट्टा वाई बी का जैड़ परसेंट बी का जैड़ परसेंट क्या होगा बी का जैड़ परसेंट क्या होगा तो अब देखिए यहां पे क्या option यह option बत्ता जैड़ परसंट एक वाइक्स बत्ता जैट परहंट एकर यहां पर यह है यहां पर देखिए लिखा हुआ इसलिए हम इसको सजाना पड़ गया ऑप्सन में इस रूप में है दिया हुआ इसलिए इसको सजाना पड़ गया ठीक है कितना मिन्ट हो गया 26 मिन्ट हो गया एक को सब्सक्राइब और निकल जाएब यह आप लोग बिल्कुल बना सकते हैं मुझे पूरा भरोसा है आप लोग बना दिजेगा यदि एक्स माइनस वय का 50 परसंट बड़ाबर एक्स प्लस वय का 30 परसंट है तो x का कितना परसंट 2 रग से और य का अलग अलग से निकल जाएगा आदेखे एकस- Bringingा वाँ बर वर 50 एकस्मारास वाहाब पचास एकस्प्लॉस वाइबर ती एकस्प्छ प्लॉस वाइब और स्मारंत एकस प्लिए bons वह बरावर टीनिश को बनाते गाज तो लाइए था टो एकस बनावर चालीश एक्स बनावर चालीश वाइब और Y बाबल कितना हो जाएगा एकस माइनश तो य बेख दोस pills माइनस तरस थो एकस मैट्सेयाओ ट्फास एकस या फिदल दीइं वैस बडांब मैंने सट वाइबर विद्फ सत रस Κमइनस दॉस तो एक्स का कितना प्रसेंट वाई है माइनस में गई से निकल गया प्रस्वान देखें कुछन में क्या कहता है एक्स माइनस वाई का पचास परसेंट तो एक्स माइनस वाई ओ गाड एक्स माइनस वाई का पचास परतीस अब बड़ाबर एक्स प्लस वाई का तीस परसेंट एक्स प्लस वाई इतना हुगा अब इसमेंसे कटा एक्स एक्स माइनस वाई एक्स माइनस वाई आपटा एक्स प्लस वाई बड़ाबर तीन बड़ा पांच हो जाएगा तो अब देखें थिरी और एक्स प्लस य का भेलू फाइव आगया तो दोनुं समुन करेंगे तो इससे यह कर जाएगा टू-AI R to prof 102 चार टीनंडर दंदर आबचार लिखेंगे चार तो मैं कि आ जूपम्न आजएगा अब mock tutor में क्या करता है 1 का कितना पर्रेंट वाइप कि आनि कितना परसंटिए एक है 4 का 25 परशंट है आगे देखिए यदि एकस में چ्टो बढ़ा दिया जाए तो वह 102 पर्शंट हो ठी एकस का मान क्या ही है यह बिल्कूल मुंझवानी बनिया को पॉस्चन एकस में छोब भढ़ा दिया जाए तो वह 102 पर्शंट हो जासी है पर्सेंटेज का एक बेसिक रूल है आप लोग उसको ध्यान में पढ़ रख लिजे अब से जितना भी बार हम कोश्चन पढ़ाए हैं मतलब इसको जो है इंट्रोडक्शन में यह सब चीप पढ़ा दिये लेकिन अब जो हम पढ़ाने का यह स्टाइल चुने हैं जब कोश्च को बरहा दिया जाए तो 102 परसेंट आती है अगर फइस सों नहीं बरहांगे तो उसको बरहाने पर 2% धाती है तो इसका मत्व परसंट च्वा है तो एक्स का 2% जो है वह है तो आभ नए पर दूटी यह चो एक्स परबर 300 इसली निकल गईड़ा आगे कुशन में एक पांच परसंट का मांदया तो एक आ वैलू केतना होगा वाई के वाई परसेंट का मान 36 है देखें वाई के वाई परसेंट का वैलू है 36 तो य एस्क्वार बढ़ावर 3600 तो य बढ़ावर कितना रूट अंडर 3600 रूट अंडर दो, 30 मिनट में ये भी खतम है, यानि एक घंटे में हमने सीका, दो एपिसोड में 43 कोशन, परशेंटे चेप्टर का बिल्कुल बेसिक कोशन हमने खतम कर लिया, अब एपिसोड 3 का वेट करिए, एपिसोड 3 में आपको सब का सब कोशन जो मिलेगा, वो बिल्कुल नहीं से नहीं बता रहें, बिल्कुल बिल्कुल सीरीज में बता रहें, ये सब का सब कोशन हमारे मास्टर नोट्स है, आप लोग मास्टर नोट्स लेकर के भी अपनी तयारी कर सकते हैं, फिलाल इस वीडियो में इतना ही, आप चेप्टर 3 का यानि के एपिसोड 3 का वेट क सॉल्व कर रहें, अभी थोरा बहुत कैलकुलेशन आपको करना सिखा रहें, और आपको प्लीज बताइए, एक जीरो लेबल एस्ट्रेंट अगर आप होते, तो आप इसको की सुरुम में समझते, प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और को अपने दोस्तों तक सेयर कर दिजे, आप मारा चैनल का नाम भी कमसंग बता दिजाएगा कि अभी से कोचिंग नाम का एक यूटूब पर चैनल है, जहां पर बिल्कुलु फिडि में, ग्रूप D NTPC की तैयारी हो रही है, कमसंग मैथमेटिक्स तो आपकी हंड़े पर हो ह जाएगे, चलिए और भी चीरी के बारे मात करें, अगले वीडियो में इस वीडियो में बसना आई, तब तक के लिए धन्यमाद।